क्या आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झाड़ू जैसे दिखते हैं, बेजान दिखते हैं, दो मुँहे हो चुके हैं दोस्तों? बहुत सारा नुस्खा ट्राई करते हैं लेकिन फिर भी असर नहीं होता है। तो आज का ये मैजिकल नुस्खा ज़रूर ट्राई करिएगा, बाल आपके बहुत ही सुंदर और खूबसूरत हो जाएँगे। फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, लेना है फ्रेश एलोवेरा। तो फ्रेश एलोवेरा का अगर आपके पास पौधा है ना दोस्तों, तो उसका ही इस्तेमाल करना है। फ्रेश एलोवेरा का पौधा तो आजकल सभी के घर में होता ही है। अगर आपके पास नहीं है तो आजू बाजू सब कहीं से भी यूज़ कर सकते हैं। उसको सिर्फ एक टहनी अपने घर पे लगाइएगा, उसी से बहुत सारा पौधा हो जाता है। मतलब आप इसको फेस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही बेनिफिशियल होता है दोस्तों बालों के लिए या फिर हमारे स्किन के लिए। एलोवेरा को मेडिसिनल प्लांट बोला जाता है बालों के लिए, स्किन के लिए या फिर हमारे हेल्थ से रिलेटेड बहुत सारे इश्यूज़ में भी यूज़ किया जाता है एलोवेरा। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, तो इसको आपको अपने घर ज़रूर रखना चाहिए। तो फ्रेश एलोवेरा की आपको एक टहनी कहीं से भी इकट्ठी करनी है, अगर आपके पास है तो उसको डेली यूज़ कीजिए, जिस तरीके से मैं बता रही हूँ उसी तरीके से। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इसको अच्छे से धो लेना है, साफ़ कर लेना है। जहाँ से भी आप काटते हैं ना, कट लगाने के बाद वहाँ येलो इस लिक्विड निकलता है, उसको अच्छे से साफ़ कर ले, धो लें। फिर उसके बाद कांटे वाले पार्ट को काट देना है, जिस तरीके से अभी मैंने काटा है। और फिर दोस्तों इसका आपको अंदर का जो जेल होता है, इसका पल्प होता है ना, उसको आपको ईजिली से निकाल लेना है दोस्तों, क्योंकि इसका पल्प का ही सबसे ज़्यादा यूज़ होता है दोस्तों। पल्प जो है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा होता है, थोड़ा सा आपको अजीब सा लगेगा लोग, लेकिन दोस्तों इसके बहुत ही ज़्यादा अनेकों फ़ायदे होते हैं। तो इस तरीके से आपको कट लगा करके जो है चाकू की मदद से, फिर उसके बाद चम्मच से इस तरीके से चम्मच को उल्टा करके जब इसको आगे की ओर से करोगे ना, तो बहुत ही बढ़िया तरीके से ये जो है इसका पल्प निकल जाएगा, इसका जो है जेल निकल जाएगा दोस्तों। अगर आपके पास नहीं है, बहुत सारा आ, किसी के अगल बगल भी नहीं है, तो आप इसको जो मार्केट वाला जेल होता है ना वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें जो फ्रेश ताज़ा वाला होता है ना वो वो यूज़ करें, उसका अनेकों फ़ायदे होते हैं दोस्तों। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हमारे बालों के लिए। नेचुरली कंडीशनर का काम करता है, आपके बालों के ऊपर एक अलग सा लेयर लगा देता है, जिससे अगर आपके बाल झाड़ू जैसे दिखते हैं तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, मुलायम, सिल्की हो जाएंगे दोस्तों। तो आपको इसी तरीके से आपको सबसे पहले प्रोसेस में इसका जेल निकाल लेना है। किसी भी तरीके से आपको निकालने का है, निकाल सकते हैं।
तो एलोवेरा का जेल देखिए दोस्तों, इस तरीके से आपको जो है थोड़ा सा चिपचिपा लगेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये। तो आप इसको यूज़ कैसे करना है, आपको एक ग्राइंडिंग जार लेना है, उसमें आपको सभी जेल को डाल देना है। अगली सामग्री आपको डालना है पका हुआ चावल, यानी जो चावल आप खाते हैं कुक्ड राइस, उस चावल को इसके अंदर डाल देना है। कोई भी चावल जो भी आप खाते हैं ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो एक कटोरी भर करके आपको जो है ये वाला चावल डाल देना है फ्रेंड्स। और क्या करना है आपको, उसके बाद डालना है आपको कैस्टर ऑयल, यानी कि अरंडी का तेल, जो कि हमारे हेयर ग्रोथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। तो एक चम्मच यहाँ पे जो है कैस्टर ऑयल डाल देना है। चावल दोस्तों हमारे बालों को नेचुरली नरिश करता है। बालों को अगर आपके बहुत ज़्यादा करली है उसको स्ट्रेट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, नेचुरली कंडीशनिंग करता है हमारे बालों को। उसके बाद आपको ऐड करना है ऑलिव ऑयल, यानी जैतून का तेल एक चम्मच। और दोस्तों एक चम्मच जैतून का तेल डालने से आपके बालों में नेचुरल नरिशमेंट होगा, बाल आपके बहुत ही ज़्यादा अच्छे और खूबसूरत होंगे। उसके बाद फ्रेश मलाई जो आपके पास होता है दूध में, अक्सर मलाई नहीं है तो आप दही ऐड कर सकते हैं। तो दो चम्मच यहाँ पे फ्रेश मलाई डालना है, जिससे आपके बालों को नेचुरली कंडीशनिंग मिलेगा, बाल आपके बेहद स्मूथ और अच्छे हो जाएँगे। इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है दोस्तों, मिक्सी में पीस लेना है और इस तरीके का कंसिस्टेंसी जो है आपको रखना है। बहुत ज़्यादा ड्रॉपिंग कंसिस्टेंसी नहीं चाहिए। तो इस तरीके से थोड़ा गाढ़ा वाला रहता है ना, तो इससे आपके बालों में अच्छे से क्रीम फॉर्म में लगेगा। और फिर आपके बालों में जो ख़ासतौर पे जो ड्राइनेस की प्रॉब्लम है, बाल में दोमुहेपन की प्रॉब्लम है, वो सभी समस्या ख़त्म होगी। तो इस तरीके से आपको क्रीम जैसे अपने बालों में लगाते हैं, मास्क कैसे लगाते हैं, हेयर मास्क के जैसे इसको आपको पूरे बालों पर अच्छे से लगा लेना है, लेंथ तक लगाएँ। और लेंथ से लगाने से क्या होगा, अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा बेरुखे बेजान है, दो मुँहे हैं, बहुत ही ज़्यादा अजीब दिखते हैं, तो बहुत ही जल्दी इसका फ़ायदा होगा दोस्तों। एलोवेरा हमारे बालों को नेचुरली कंडीशनर करता है और जो राइस है हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा जो है स्ट्रेटनिंग का काम करेगा। थोड़ा से रखने के बाद आपको कुछ देर के बाद फ़र्क दिखेगा, बाल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेट दिखते हैं। तो इस तरीके से आपको जो काफ़ी अच्छे से पूरे बालों में जड़ों से लेकर सिरों तक अच्छे से लगा करके कम से कम आपको अपने बालों में 10 से 15 मिनट तक रहने दें दोस्तों। 10 मिनट तक रखने के बाद इसको आप आराम से नॉर्मली जैसे वॉश करते हैं वॉश कर लें। पहले नॉर्मल वाटर से, फिर चाहें तो आप शैम्पू कर सकते हैं या फिर शैम्पू आप नेक्स्ट डे भी कर सकते हैं। बहुत ही ईजी और सिंपल सा मेथड है, ट्राई ज़रूर करिएगा, इसके बहुत ही बेनिफिट्स होंगे आपको, बाल आपके बहुत ही सुंदर और खूबसूरत हो जाएंगे। ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको लगे कि आज का वीडियो हेल्पफुल है तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। शॉर्ट्स के लिए मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक, रील्स और सभी जगह फॉलो कीजिए और यहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye, thanks for watching.